ओके, तो अब हम समझते हैं एक हाइपरलिंक का जो इमेज टैग होता है, ठीक है, उसमें एक Attribute होता है जिसको कहते हैं मैप या फिर Use map. ओके, तो ये है क्या जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि आ, ये वाली फाइल ले लेते हैं, ठीक है। ये जो इमेज है, इस इमेज में आप देखो बहुत सारे अलग-अलग वेरिएबल्स हैं। ये नाम दिया हुआ है, ये फ़ोटो दी हुई है, ये भी एक एरिया दिया हुआ है जहाँ पे टेक्स्ट है, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस इमेज टैग को लिंक करूँ तो ये जब ओपन होता है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये एक पर्टिकुलर फाइल या फिर एक एक्सटर्नल वेबसाइट या जो भी हमने लिंक किया हुआ है वहाँ पे ओपन होता है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसी इमेज में मैं दो तीन अलग-अलग लिंकिंग दूँ। मैं चाहता हूँ कि इस इमेज में अगर इस सेक्शन को कोई क्लिक करे तो वो किसी और वेबसाइट पे जाए, इस फोटो को कोई क्लिक करे तो दूसरी वेबसाइट पे जाए, नाम को कोई क्लिक करे तो दूसरी वेबसाइट पे जाए। मतलब हम इमेज, इमेज टैग के अंदर ये जो एलिमेंट है हाइपरलिंक, हाइपरलिंक को एक ही इमेज टैग में अलग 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 सेगमेंट में डिवाइड करना चाहते हैं। तो उसके लिए हम मैप Attribute का यूज़ करते हैं, Use map Attribute. ओके, तो मैं आपको समझाता हूँ ये क्या है, क्योंकि प्रैक्टिकल देखने से बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो फटाफट से एक फ़ाइल बनाते हैं और यहाँ पे नाम लिखते हैं image maps dot H T M L. Okay, ये हमारा सेवन एट्थ है ना, एट्थ है, ओके ओके। तो यहाँ उसको भी डिफाइन कर देता हूँ मैं, एट्थ। ओके, अब सेम बॉयलर प्लेट ले आते हैं आ, यहाँ पे एंटर, और इसका नाम दे देते हैं टाइटल पे इमेज मैप्स। ओके, एक हेडिंग बना लेते हैं H two image maps demo. ठीक है, अब देखते हैं फटाफट से ये कैसा दिख रहा है। लाइव सर्वर को मैंने ओपन कर दिया है, ये image maps dot H T M L, ठीक है, नॉर्मल। अब आप देखो, मैं सबसे पहले एक इमेज को यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। इमेज मैंने ले लिया, एमेट ऑब्जर्वेशन सोर्स मैंने ले लिया। अब मैं ये वाली जो फाइल है HTML intro, इसको ले लेता हूँ, अर्ल दे देता हूँ, this is image map demo. ठीक है, अब ये देखते हैं कैसी दिख रही है। ये देखो, ये पूरी फाइल आ गई, पूरा पेज कवर हो गया, क्योंकि अपने ना ना अभी हमने विड्थ डिफाइन करी है ना हाइट डिफाइन करी है, कुछ नहीं किया है हमने। तो मैं इसको छोटा कर देता हूँ थोड़ा, ताकि आप लोगों को और अच्छे से दिखे। इसकी विड्थ डिफाइन कर देते हैं, लेट से फिफ्टी परसेंट कर देते हैं, है ना, हाफ हो जाएगा बिल्कुल।
ठीक है, अब इसको जूम कर देता हूँ मैं, 150, 250, 170, हाँ होप अब आप लोग को दिख रहा होगा। अब ना हम इसको प्रॉपरली समझते हैं कि ये जो Use map Attribute है ये है क्या। देखो <clears throat> जैसे ये हमने दे दिया सिंपल, अब इसके आगे में बस आपको एक Attribute यूज़ करना पड़ता है जिसका नाम है Use map, और इस पे आपको एक वैल्यू डिफाइन करनी पड़ती है। तो आप जैसे मैं एक वैल्यू डिफाइन कर रहा हूँ यहाँ पे वर्क मैप, आप यहाँ पे कोई भी रेफरेंस ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि मैंने वर्क मैप लिया है तो आप भी वर्क मैप लो, बशर्ते आपको याद होना चाहिए कि आपने क्या लिया है, आप, क्योंकि आपको आगे इसी से रेफरेंस लेनी है। ठीक है, तो जैसे मैंने डेमो के लिए वर्क मैप ले लिया। अब इसके आगे क्या होता है, एक एलिमेंट यूज़ करते हैं जिसे हम कहते हैं मैपिंग, MAP, ओके। और इस मैप में, इसको क्लोज कर देता हूं मैं, इस मैप में क्या होता है कि आ, सारे की सारी जो हमारी कोडिंग्स होती है ना रिलेटेड बटन की, मतलब एक ही इमेज के अंदर जो हम अलग-अलग लिंकिंग देना चाहते हैं वो आप इसी एलिमेंट के अंदर लिखेंगे। ठीक, तो यहाँ से हमको डिफाइन करना है अपने सारे एलिमेंट। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले जो नेम है इसका वो क्या हमने दिया हुआ था यहाँ पे, आप देखो Use map के अंदर वर्क मैप दिया हुआ था। ठीक है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले उसकी रेफरेंस को डिफाइन कर देते हैं, वर्क मैप। ठीक है, ये हमारा क्लोज हो गया। इसको मैं एक काम करता हूँ, नीचे ले आता हूँ पहले। ठीक, अब आप यहाँ पे इसके 3 से 4 अलग-अलग, अ, समझ लीजिए मैपिंग एरियाज डिफाइन किए जाते हैं। ठीक है, जिसे हम बाय डिफ़ॉल्ट शेप्स कहते हैं। जैसे पहले शेप को बोला जाता है rect, R E C T, मैं यहाँ लिख देता हूँ, अम, ऐसे बनाता हूँ, रुको, ये बना के ना मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इसको, हम्म, ओके, हम मैप के अंदर लिख दिए क्या, रुको मैं काम करता हूँ ना, आप लोगों को क्लियर हो जाए कैसे करना है कैसे करना है। यहाँ नीचे में लिखता हूँ या यहीं पर लिख देता हूँ इमेज टैग के अंदर एक हेडिंग देके 4 टाइप्स। ठीक है, अब ये टाइप्स कौन-कौन से हैं, एक पैराग्राफ ले लेते हैं। ठीक, अब पहला जो टाइप होता है उसे हम कहते हैं रिएक्ट, R E C T, react मतलब रेक्टेंगल। ओके, दूसरा जो होता है वो होता है आपका सर्कल। अभी आप इसको समझो, ठीक है, जब मैं प्रैक्टिकल करूंगा ना तो बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा। तीसरा जो टाइप होता है उसे हम कहते हैं पॉलीगॉन। तो इसका जो सिंपल फॉर्मेट होता है वो है P O L Y, okay. और चौथी वैल्यू जो होती है वो होती है by default value, F A U L T, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू। और एक और होती है जिसे हम कहते हैं कस्टम। तो कस्टम के बारे में हम प्रॉपर अच्छे से समझेंगे क्योंकि ये वैल्यूज़ में नहीं आता, उसके टाइप्स में नहीं आता, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आप लोगों के रेफरेंस के लिए कस्टम, ठीक है। तो सबसे पहले जो इसका शेप Attribute है उसके बारे में समझते हैं कि ये शेप Attribute कैसे काम करता है। यहाँ पे क्या करना है, वर्क मैप के बाद में, ठीक, वर्क मैप के बाद में आपको अब इसका एरिया डिफाइन करना है, ठीक है। हम क्या करने वाले हैं, पर्टिकुलरली इस मैप के अंदर एरियाज डिवाइड करेंगे। इसका कौन सा एरिया है, इसका कौन सा एरिया है, इसका कौन सा एरिया है। तो हमको उसको डिवाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे या यहाँ पे इस सेगमेंट पे पहुँचना पड़ेगा। तो हमको पॉइंट बताना पड़ेगा बटन के रूप में कि हम इस सेगमेंट को रिफ़र करना चाहते हैं बटन क्लिक करने के लिए। तो उसके लिए हम एरिया का यूज़ करेंगे, ठीक है, A R E A, okay. ये आ गया एरिया। अब एरिया के अंदर में आप इसको एक काम करो, इसको क्लोज कर दो, या अभी क्लोज नहीं करते, ठीक है, मैं इसको समझाता हूँ। एरिया के अंदर अब हम लिखेंगे शेप, क्योंकि कौन सा शेप हमको लेना है, ये चार तरीके के शेप हैं हमारे पास में। तो पहले वाले शेप को लेते हैं, shape is equal to R E C T, rect, ठीक है। ये बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, आपको इसको चेंज नहीं करना है, यही आपकी वैल्यूज़ होती हैं, यही चार पांच तरह की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। तो आपको रेक्टेंगल शेप का लेना है, मैं जैसे HTML पूरा रेक्टेंगल शेप में है तो रेक्टेंगल शेप का मान लीजिए लेना है हमको, तो मैं यहाँ लिखूंगा एरिया शेप rect, ओके। अब इसके बाद में इसको अब कोऑर्डिनेशन हम देंगे, जो कोऑर्डिनेट्स हम देते हैं ना मैपिंग के दौरान, हम कोऑर्डिनेट्स देंगे, तो उसके लिए शॉर्ट फॉर्म होता है सी ओ ओ आर। ये देखो आ गया यहाँ पे कॉट्स, ठीक, कोऑर्डिनेशन का फुल फॉर्म है, कोऑर्डिनेट्स का कॉट्स, ठीक है। अब यहाँ पे आप दे दो, अब जो मैं वैल्यू लिखूंगा ना, ये वैल्यू एक्चुअल में पिक्सल में बाय डिफ़ॉल्ट होती है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक 960 पिक्सल है, या और यहाँ से यहाँ तक जो हाइट हेल्थ सब कुछ है ये अलग है, ठीक है। अब मुझे यहाँ से यहाँ तक पूरा कवर नहीं करना है बटन के रूप में, मुझे यहाँ पर देना है मान लीजिए कुछ इतने एरिया में, तो मैं अनुमान लगाता हूँ यहाँ से यहाँ तक 34 के आसपास होगा, यहाँ से यहाँ तक 34 पिक्सल, यहाँ से यहाँ तक 44 पिक्सल, ठीक है। अब एरिया जो है यहाँ पे लेना है तो इसको बाय डिफ़ॉल्ट हम पहले मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं ले लेता हूँ 34 और इसको दे देता हूँ 44, ठीक है, 440 हो गया, ओके। और इसका एक और कोऑर्डिनेशन ले लेते हैं 270 और एक और ले लेते हैं मान लीजिए 350, ठीक है। और ये कहाँ पे ओपन होना चाहिए, ये होना चाहिए हमारी इस लिंकिंग पे, आम, इसी की एक फ़ाइल दे देते हैं, आम, या ये डाउनलोड पीएनजी पे ओपन होना चाहिए ऐसे, ठीक है। ये करते हैं हम। तो अब आप देखो ये कहाँ पे जाएगा। देखो यहाँ पे मैं कहीं पर भी ऐसे होवर कर रहा हूँ माउस को, लिंक नहीं आ रही है देखो। लेकिन अब देखो जैसे ही मैं यहाँ पे लेके आया, ये देखो यहाँ पे लिंकिंग है, यहाँ से पूरी यहाँ तक, ये देखो। अब इसको मैं क्लिक करूँगा तो देखना download dot P N G open हो जाएगा, ये देखो ओपन हो गया, क्लियर। ये देखो यहाँ से लिंकिंग स्टार्ट है, यहाँ तक है, इसके आगे नहीं है। ये है लिंकिंग इतनी पूरी नीचे तक, ओके। इसको अगर मैं और कम कर देता हूँ 270 को, इसको मैं कर देता हूँ 50 और इसको भी कर देता हूँ 50। अब आप देखो चेंज होगा, ये यहाँ पे आएगा कहीं पर। पिक्सल्स पे, इमेज के पिक्सल्स पे नहीं आया, कोऑर्डिनेट्स पे ना। तो इसको एक काम करते हैं ना, सेम रेक्टेंगल का एरिया नीचे से जाएगा, तो इसका मतलब ये आएगा लगभग आपका 150 लेते हैं इसको, 150 बाय 150 तब आना चाहिए ये यहाँ पे कहीं पर। ये देखो ये आया, ठीक है, अब इस एरिया पे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ चला गया। इसका एक टूल होता है शेप को डिफाइन करने का, आप वो टूल गूगल पे टाइप करोगे तो आपको मिल जाएगा। मैं क्या है, एक मुझे आदत है, मैं ऐसे देख के समझ जाता हूँ पिक्सल से, क्योंकि आदत हो गई है इमेज के साइज़ कितने होते हैं, उसका कोऑर्डिनेट्स क्या होता है। तो ये देखो, ये यहाँ पे आया। ओके, तो ये एक तरीका है। अब यहाँ पे अगर आपको कुछ देना है तो आप दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ तो मैं इसका जो हाइट है वो नीचे ले आता हूँ, इसको ज़्यादा कर देता हूँ, इसको कर देता हूँ मैं अराउंड एटी, वे यहाँ पे कुछ आएगा। ये देखो यहाँ पे पहुँचा है, अभी यहाँ पहुँचा है ये, है ना, ये यहाँ पे लगभग पहुँचा है। इसको और ज़्यादा करेंगे, हंड्रेड कर देते हैं, तो ये अभी यहाँ पहुँचा है, यहाँ पहुँचा है। इसको वन ट्वेंटी, वन थर्टी कर देते हैं, अभी भी यही है, ये यहाँ तक आ गया, ये देखो आप यहाँ तक आ गया ये। ठीक है, तो ये कोऑर्डिनेट्स के साथ ऐसे आप कर सकते हो। मतलब मैं अराउंड इसको अगर वन एट्टी करूँगा ना तो ये प्रॉपर, या वन एट्टी कर देता हूँ तो ये प्रॉपर यहाँ पे आएगा। ये देखो आ गया। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ चला गया। ठीक है, मतलब विड्थ, हाइट, एरिया आप सब इससे डिफाइन कर सकते हो। ओके, तो ये एक हो गया हमारा रेक्टेंगल, क्योंकि हमने रेक्टेंगल वाला शेप लिया। ये देखो, ये यहाँ से ऐसे देखो ये जा रहा है ना बाय डिफॉल्ट रेक्टेंगल ऐसा बन रहा है ये। अब सर्कल पे अगर हमको देना रहता है तो हम क्या करते हैं, बस यहाँ पे आप इसको चेंज करके सर्कल कर दीजिए, तो जो सर्कल है वो आ जाएगा। एक तो बना लेते हैं एक और हम, आ, या इसी पे करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी एरिया को सर्कल पे ले लेते हैं। तो ये देखो आप यहाँ तक आ गया, अब ये सर्कल आ गया, ये देखो। ठीक है, अभी रेक्टेंगल था, अब ये बड़ा सर्कल हो गया, यहाँ तक है ये लगभग। इसको कम कर देते हैं, 150 बाई 150 है, इसको 80 बाई 80 कर देते हैं। तो ये देखो यहाँ से आके ये यहाँ पे ख़त्म हो गया ये।
तो मेरे केवल इस एरिया पे लिंकिंग है, यहाँ पे कहीं पर नहीं है। ठीक है, यहाँ पे अब आप इमेज पे कोई बटन दिखा सकते हो कि हाँ ये वर्क कर रहा है। ठीक है, कई लोग क्या है इमेज के अंदर ही पूरी वेबसाइट डिज़ाइन कर लेते हैं, एक पेज रहता है और उसके अंदर सब कुछ हो जाता है, तो वो इस तरीके से उसमें लिंकिंग काम करती है। अब इसमें एक और जो हमने पढ़ा, अभी हमने क्या पढ़ा, poly, P O L Y, poly. अब ये पॉली का कोऑर्डिनेट देखो आप, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, कहीं दिख रहा है पॉली का? नहीं है ना, क्योंकि ये कहीं और चला जाएगा। हम्म, हम्म, ये कहीं और जा रहा है पॉली, तो हम पॉली छोड़ देते हैं अभी। जब वेबसाइट क्रिएट करेंगे मैं उस पर आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा। डिफ़ॉल्ट वैल्यू आपने समझ ली है। डिफ़ॉल्ट वैल्यू कोई भी इमेज रहती है, पूरी फुल इमेज। अगर मैं यहाँ पे ब्लैंक छोड़ दूँ या इसको ना दूँ, मतलब अगर मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, तो आप समझ लो कि ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू यूज़ हो रही है, क्योंकि पूरे इमेज को कवर कर देगी वो लिंकिंग, वो जो हाइपर लिंक है। ठीक है, तो हम किसी पर्टिकुलर सेगमेंट को नहीं ले रहे हैं। ज़्यादातर लोग बटन के लिए rect, R E C T, और किसी भी इमेज के लिए सर्कल, ये दो attribute की वैल्यू का यूज़ करते हैं। ओके, तो होप आपको समझ में आया होगा ये मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। आप इसको क्या है कंटिन्यू प्रैक्टिस करोगे ना तो बहुत ईजिली आप इसको आ, कर पाओगे। ठीक है, पॉली एक्चुअल में क्या होता है ना, बेसिकली जैसे कि ये रेक्टेंगल में है, ये जो है ये आ, सर्कल में है, ये भी रेक्टेंगल में है। मान लीजिए कोई यहाँ पे किसी डिश की, पहाड़ की फ़ोटो बनी हुई है, पहाड़ क्या होता है ऐसे ऐसे ऐसे, तो वो ना किसी सर्कल में डिफाइन होगा ना किसी रेक्टेंगल में डिफाइन होगा, तो वहाँ पे हम पॉली का यूज़ करते हैं ताकि हम कस्टम वेरिएबल, कस्टम वेरिएबल का यूज़ कर पाएँ। तो उसमें क्या होता है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, इन दोनों को आप फुल्ली कस्टमाइज़ कर सकते हो, तो उसमें यूज़ होता है। उसका एग्जाम्पल थोड़ा सा इस समय एक बिगनर लेवल पे आपको हल्का सा टफ जाएगा, तो उसको अभी हम ड्रॉप करेंगे। नेक्स्ट जो सेशन होगा इसका एडवांस लेवल, उसमें मैं आप लोगों को उसको क्लियर कर दूंगा। ठीक है, इसको एक और आपको बताना चाहता हूँ कि जावास्क्रिप्ट में भी जब हम यूज़ करते हैं ना, तो जावास्क्रिप्ट में क्या होता है, क्लिकिंग फंक्शन होता है जो हमने देखा था, तो बस आपको उसके आगे में ऐसा लिखना पड़ता है, बस जावास्क्रिप्ट पे ऑन क्लिक, बस यहाँ पे जो हमने देखा था अभी एक पिछले वीडियो में, बस ऑन क्लिक लिख दो और इज इक्वल टू जो हमारा फंक्शन रहता है माई फंक्शन, इस वैल्यू को आपको देना ही पड़ता है। ठीक है, ओके, ठीक, माई फंक्शन वैल्यू ये आपको देना ही पड़ता है, बस मतलब ऑन क्लिक पे ये हमारा फंक्शन रहेगा और यहाँ पे ऊपर में हम स्क्रिप्टिंग पे। यहाँ पे कुछ ऐसे लिखते हैं एक्चुअल में उसको एस सी आर आई ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए हैवी हो जाएगा बट मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। Function is equal to my function ये क्या है हम ना, जो जावा स्क्रिप्ट का पार्ट है, हम उस पर इसको समझेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। यहाँ पे हम फिर कंडीशन दे देते हैं और कंडीशन के अंदर लिखते हैं, एक अलर्ट बॉक्स ले लेते हैं और अलर्ट बॉक्स में हम लिखेंगे, मान लो सॉरी मान लो मैं लिखता हूँ you have clicked the picture ठीक है? ऐसे करके लिखता हूँ और इसको यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। ये लगाना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक? और हमने क्लोजिंग फंक्शन यहाँ दिया हुआ है और स्क्रिप्ट हमारी यहाँ पे क्लोज हो गई। तो देखो ये क्या होगा अब, मैंने अलर्ट बॉक्स लिया है ना, ठीक? अब जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये देखो पहले एक मैसेज आया, you have clicked the picture, ठीक? अब हम तुरंत इमेज ओपन हो जाएगी हमारी। तो ये हमारा जावा स्क्रिप्ट फंक्शन होता है, ठीक है? पहले वाले में क्या हुआ, डायरेक्टली पिक्चर ओपन हो रही थी। अब मैं यहाँ पे क्लिक किया तो मेरा ब्राउज़र मुझसे बोला you have clicked the picture, okay. अब ये सीधे पिक्चर ओपन हो गई। तो जावा स्क्रिप्ट कुछ ऐसे काम करता है। जब हम जावा स्क्रिप्ट का एक नया tutorial देखेंगे ना, तो मैं उसमें आप लोगों को स्क्रिप्टिंग पार्ट बहुत अच्छे से समझाऊंगा। बहुत मज़ा आने वाला है इसको आगे करने में, ठीक है? तो आ, इस सेक्शन में इतना ही, और अब नए सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं, ओके।